हेलो फ्रेंड्स, आज हम Electric rice cooker में चिकन ग्रेवी बनाने जा रहे हैं। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 800 ग्राम चिकन के लिए तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इसे रफली चॉप कर लेना है। तो ये देखिए, ये बिल्कुल रेडी है। अब यहाँ पे हम rice cooker को ऑन करते हैं, कुक के ऊपर स्विच कर लेते हैं और इसमें डालेंगे ऑयल। मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप किसी भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल के गर्म होते ही प्याज को हमें दो मिनट के लिए बस भून लेना है। थोड़े से ट्रांसलूसेंट हो जाएं, बस इतना ही भूनना है। अब यहाँ पे जितने हमने प्याज लिए थे उतना ही मैंने टमाटर भी लिया है, टोमेटो ले लिया है और इसे भी हम रफली चॉप कर लेंगे। अब यहाँ पे हमारे प्याज भी अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। अब इसी में हम टमाटर भी ऐड कर देंगे और टमाटर को भी हमें दो से तीन मिनट के लिए जब तक सॉफ्ट नहीं हो जाते तब तक भून लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पे टमाटर और प्याज दोनों ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। बस अब हम इसे एक प्लेट में निकाल करके रख लेंगे। वापस से यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और चिकन को मैंने धो करके रखा है, ये 800 ग्राम चिकन है। इसे हम डायरेक्ट इस पैन में ऐड कर देंगे और इसे हमें ढक करके चार से पाँच मिनट के लिए भूनना है। तब तक हम यहाँ पे मसाले पीस लेते हैं। एक ग्राइंडिंग जार में मैंने डाल दिए सारे ही खड़े मसाले, जो भी मसाले आपके पास हो, इलायची, काली मिर्च, जीरा, लौंग, दालचीनी, सारी चीज़ें आपको ऐड कर देनी है। और यहाँ पे जो हमने भून करके प्याज टमाटर रखा था वो भी डाल देंगे और पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए, मैं तेज पत्ता डालना यहाँ पे भूल गई थी। अब मैं यहाँ पे तेज पत्ता ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे ये अच्छी तरीके से भुन गया है। आप देख सकते हैं कि चिकन ने अपना खुद का कितना ज़्यादा पानी छोड़ा है, रिलीज़ किया है। और अब यहाँ पे हमने जो ग्राइंड करके रखा है टमाटर और प्याज, इसका पेस्ट ऐड कर देंगे। कुछ सूखे मसाले डालूंगी मैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और इसे थोड़ी देर के लिए दो से तीन मिनट के लिए भूनने के बाद मसाले जैसे ही भून जाए हम इसमें ऐड कर देंगे वाटर, पानी। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, तो आप अपने हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। और एक चम्मच कसूरी मेथी को मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक हमारा चिकन अच्छी तरीके से नहीं पक जाता। तो यहाँ पे चिकन को पकने में 20 मिनट्स लगे। अगर पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊं कि पूरा स्टार्टिंग से स्टेप लास्ट तक कितना टाइम लगा है, तो वन आवर का टाइम आराम से लग जाता है, एक घंटे का टाइम आराम से लग जाता है। और यहाँ पे हमारी chicken curry बन करके Electric rice cooker में तैयार है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है और आप इस तरीके की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।